जय हिंद विद्यार्थियों, आप लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। तो विद्यार्थियों, हाई स्कूल परीक्षा दिसंबर 2024 जो कि रुक जाना नहीं परीक्षा part-2 दिसंबर का फाइनली असली पेपर लेकर आ चुका हूँ। आप यहाँ पर देखोगे कि आपका गणित का पेपर है। आपका यहाँ पर टाइमिंग आपको देखोगे तो आपका तीन घंटा होने वाला है और आपका पचहत्तर अंक का पेपर रहेगा, सौ कोड होने वाला है। गणित इंग्लिश एंड हिंदी दोनों वर्जन में पेपर रहेगा। तेईस क्वेश्चन रहेंगे, पंद्रह पेज होने वाला है और आपको हमारे पास सभी विषय का वीडियो अपलोड हो चुका है। तो इस वीडियो के कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक है, वहाँ से वीडियो देख सकते हो। टेलीग्राम की लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर ज्वाइन हो सकते हो। सबसे बड़ा बात कि आपको मैं सबूत यहाँ पर दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देखोगे तो आपको यहाँ पर सौ मतलब पेपर कोड आपको पता ही होगा, यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आर मतलब होता है रुक जाना नहीं, और माइनस टेन मतलब class 10th का यह पेपर है। तो ये हंड्रेड परसेंट असली पेपर है। अब कुछ और सबूते हैं, जैसे कि आप अपना एग्जाम देने के बाद कॉपी जमा करके आ जाओगे, लेकिन आपके कॉपी कैसे चेक होगी ये भी बताऊंगा, क्योंकि जो एग्जामिनर आपका कॉपी चेक करेंगे उनके पास एक आंसर बुक होती है और उसमें आंसर इस पेपर का लिखा है और उसी से मिलान करते हैं आपका कॉपी। यदि आप उस कॉपी से मिलता जुलता लिखे हो तो आपको नंबर दे देते हैं और यदि नहीं लिखे हो तो काट देते हैं। तो चलिए वही आंसर शीट हमारे पास है, क्योंकि मैं उसी को सोल्यूशन बताऊंगा और पेपर इसे दिखाऊंगा। चलिए दिखा देते हैं कहाँ पर है। तो फाइनली आप यहाँ पर देख सकते हो, यही आंसर बुक उन लोगों के पास होता है। यह आंसर बुक किसी के पास नहीं होगा, केवल हमारे पास है, जो कि हमारे पास असली पेपर है, इसलिए हमारे पास असली आंसर बुक है। ठीक है, तो ये आपको सोल्यूशन रहा, जो कि अभी मैं पेपर बताऊंगा उसका सोल्यूशन यही रहने वाला है। तो आप यहाँ पर देखोगे रिक्त स्थान सत्य सत और आपको यहाँ पर सही जोड़ी, एक वाक्य उत्तर, और यहाँ पे देख सकते हो जिस तरीके से सोल्यूशन निकाला गया है आप यहाँ पर देख सकते हो। तो अथवा सही सोल्यूशन है तो ए टू जेड आपको लिखना है, जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा। सात नंबर देख सकते हो, आठ का सोल्यूशन, ये आपको बहुत अच्छे से मिलेगा सोल्यूशन, तो ये अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है पेपर को, तो इस तरीके से आपको लिखना होगा। तो ये इसे अच्छे से आपको तैयार कर लेना है, बहुत बारीकी से यहाँ पर देख सकते हो। ये रहा आपका सोल्यूशन। इसके बाद आप द्विघात समीकरण ये देख लेना है, ये आपको ग्यारह नंबर। इस तरीके से आपको ये सोल्यूशन पूरा मिल जाएगा। कुछ नहीं करना है, लास्ट तक बने रहना है। तो चलिए अब आपको मैं दिखाता हूँ पेपर, लास्ट में सोल्यूशन दिखाऊंगा, क्योंकि पीडीएफ जो पेज है चौदह पेज का है, इसलिए आपको यहाँ पर मैं नहीं दिखाऊंगा, वीडियो लंबी हो जाएगी। लास्ट में दिखाऊंगा तो आप स्क्रीनशॉट भी ले लेना है। तो आपको तेईस तक सोल्यूशन मिलेगा, जो कि आप यहाँ पर देखोगे। तो लास्ट क्वेश्चन दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो तेईस नंबर क्वेश्चन का हल ये देख सकते हो, जो कि लास्ट तक मिल जाएगा। चलिए पेपर दिखा देता हूँ, लास्ट में सोल्यूशन देखना। तो विद्यार्थियों मैंने आपको दिखा दिया सोल्यूशन। चलिए अब पेपर देखते हैं बहुत अच्छे से। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखोगे तो सही विकल्प चुनकर लिखना होगा। तो सही विकल्प में पहला क्वेश्चन मिलेगा एक नंबर, किसी पूर्णांक क्यू के लिए प्रत्येक विषम पूर्णांक का रूप होगा, तो आपको लिखना होगा। तो इसका right answer D number right answer हो जाएगा। मैं डायरेक्ट उत्तर लगाता हूँ। इसका दो नंबर देख सकते हो, दो इस समीकरण में समीकरण निकाय बताना होगा, तो इसका राइट आंसर आपका डी नंबर हो जाएगा। इसके अनंत हल है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन देखोगे, जो कि आपको द्विघात समीकरण लिखना होगा। द्विघात समीकरण x square minus four x plus four equal to शून्य के विभवांतर का मान बताना होगा। तो आप बताना होगा तो इसका राइट आंसर आपको लिखना होगा। तो इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जीरो। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने रहा, तो किसी ए पी में यदि d equal to minus four n equal to seven एवं ए एन इक्वल टू फोर तो ए है तो इसको बताना होगा। तो इसमें राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जो कि अट्ठाईस। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने रहा, पाँच नंबर है। बिंदु पी आप देख सकते हो जीरो कोमा जीरो से बिंदु Q minus six plus eight की दूरी बताना होगा। तो आपको यहाँ पे बताना होगा, तो आपको यहाँ पर बहुत अच्छे से बताना होगा, तो सी नंबर हो जाएगा दस नंबर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यदि पेड़ की छाया उसकी ऊंचाई के बराबर है तो सूर्य का उन्नत कोण होगा। तो बताना होगा, तो आपको यहाँ पे बहुत अच्छे से लिखना होगा। तो इस उन्नत कोण आपका पैंतालीस अंश डी नंबर हो जाएगा। इस तरीके से आपको अच्छे से लिखना होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आप यहाँ पर इंग्लिश वाले भी अपना स्क्रीनशॉट ले लेना बहुत अच्छे से। तो ये रहा आपका स्क्रीनशॉट, अच्छे से ले लेना। इसके बाद रिक्त स्थान आ गया, जो कि छः अंक का होने वाला है, छः नंबर यहाँ से मिलने वाला है। पहला क्वेश्चन है, दो बहुपदों का योग खाली स्थान होता है। तो पहला नंबर एक समीकरण, सॉरी एक बहुपद और समीकरण, तो इसका आपको एक बहुपद राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किसी वर्ग समीकरण में अधिकतम खाली स्थान मूल होते हैं, तो आपको यहाँ पे बताना होगा, तो इसमें दो हो जाएगा, यहाँ पे दो है तो दो लिख लेना बहुत अच्छे से। इसके बाद आपको अगला क्वेश्चन है, सभी सर्वांग सर्वांगसम त्रिभुज खाली स्थान होते हैं, तो अब नाम से ही पता है सर्वांगसम मतलब समरूप, तो समरूप ही हो जाएगा राइट आंसर। इसके बाद एक रेखा जो वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है वह खाली स्थान रेखा कहलाती है, स्पर्श रेखा या छेदक रेखा। तो आपको यहाँ पर नाम से पता चल रहा है दो बिंदुओं को प्रतिच्छेद करती है, तो एक दो, तो यहाँ पर काट दे रही है मतलब प्रतिच्छेद कर रही है, तो आपको छेदक रेखा राइट आंसर। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा, आर त्रिज्या वाले वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र है, खाली स्थान है टू पाई आर या टू पाई आर स्क्वायर, तो आपको बताना होगा तो पाई आर स्क्वायर राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपको थ्री तीन माध्यम प्लस बहुपद प्लस खाली स्थान तो बताना होगा, यहाँ पर प्राय प्रायिकता या माध्यम, तो माध्यम राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे इंग्लिश वाले अपना स्क्रीनशॉट ले लेना। मैं आगे की ओर चलता हूँ सत्तर सात।
निम्नलिखित में से सत्य अथवा असत्य लिखना होगा। छह अंक का ये भी होने वाला है। सही होगा तो सही का चिन्ह लगाऊंगा, गलत होगा तो काट दूंगा, तो आप समझ जाना। पहला क्वेश्चन है, प्रत्येक पूर्णांक प्राकृतिक संख्या खाली स्थान सॉरी होती है, मतलब आपको बताना होगा संख्या होती है, तो ये आपको बताना प्रत्येक पूर्णांक प्राकृतिक संख्या होती है, तो ये तो गलत है ना। समकोण त्रिभुज में कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, तो ये आपको सत्य हो जाएगा। समांतर श्रेणी के पद सदैव बढ़ते क्रम में होते हैं, तो ये असत्य हो जाएगा। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटे दो और गुणे आधार गुणे शीर्ष लंब होता है, तो ये आपको हो जाएगा सत्य। बिंदु फोर कोमा फोर एवं तीन कोमा सॉरी शून्य कोमा तीन के बीच की दूरी पाँच इकाई है, तो ये बताना होगा, तो ये आपको सत्य हो जाएगा। इसके बाद आपको किसी विराम बिंदु से वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाएं असमान होती हैं, असत्य हो जाएगा। इस तरीके से आपको प्रश्न क्रमांक तीन हुआ। ये आपको इंग्लिश वाले स्क्रीनशॉट ले लेना, सही जोड़ी बनाना है, छोड़ना नहीं है एक भी क्वेश्चन। और कॉलम अ एवं कॉलम ब इस तरीके से आपको लिख लेना है बहुत अच्छे से, तो आप देख सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देखोगे पहला क्वेश्चन, यहाँ पर स्तंभ अ स्तंभ ब इस तरीके से बना लेना है। इसके बाद पहला का राइट आंसर आपको लगाना होगा, मैं डायरेक्ट लगा देता हूँ सी नंबर। दूसरा का राइट आंसर आपको लगाना होगा, तो दूसरा का आपको लगाना होगा यस ई मतलब कि एक नंबर पे। इसके बाद आपको तीन नंबर में लगाना होगा, तीन नंबर में आपको जीरो लगाना होगा। वृत्त की परिधि टू पाई आर बच्चे बच्चे को पता है। बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर आर बच्चे बच्चे को पता है। घात का आयतन भुजा स्क्वायर ये आपको हो जाएगा। इस तरीके से हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि इंग्लिश वाले स्क्रीन शॉट ले लेना। इसके बाद एक वाक्य एक शब्द में उत्तर लिखना है। तो यहाँ पर देखोगे समीकरण A x square plus B x plus C बराबर जीरो में B square minus four A C को क्या कहते हैं, तो विभेंतर कहते हैं। तो आपको लिखना होगा, तो मैं आपको इसका उत्तर लिखता हूँ, तो आप देख लेना। बी भंकर विभेंतर इस तरीके से लिख लेना। इसके बाद अगला क्वेश्चन है पाँच कोमा दस कोमा पंद्रह का खाली स्थान अगला पद क्या हुआ, तो यहाँ पर आपको बीस लिखना कि पाँच प्लस दस प्लस मतलब पाँच पाँच जोड़ोगे तो बीस ही ना आएगा अगला, तो एक आपको हो जाएगा। इसके बाद आपको मूल बिंदु से बिंदु एक्स वाई के बीच की दूरी बताना होगा, तो आपको बताना होगा। तो इसका राइट आंसर आपको मानिए इस तरीके से बना लेना, x square plus y square इस तरीके से बनाना होगा तो ये आपको हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर देखोगे कि हमारी आँख से उस वस्तु को जिसे हम देख रहे हैं जोड़ने वाली रेखा क्या कहलाती है। तो आपको दृश्य रेखा आपको लिखना होगा, तो आपको दृश्य, दृश्य रेखा, देखिए विद्यार्थियों लिखा लिखा है उत्तर लास्ट में मिल जाएगा, तो यहाँ पर लिखते ना बन रहा है तो आपको मैं ऐसे बोल देता हूँ तो समझ जाना। यहाँ पर देखोगे निश्चित घटना की प्रायिकता क्या होती है, तो एक होती है, एक। इसका एक असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है, तो शून्य होती है, शून्य लिख लेना। इस तरीके से आपको एक वाक्य में उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन इंग्लिश वाले अपना स्क्रीनशॉट लेना। ये आपको हो गया एक, एक सौ चालीस को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में व्यक्त करो। तो आपको यहाँ पर बहुत अच्छे से करना होगा। क्या करना होगा, यहाँ पे इस तरीके से बनाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर 140 लिखना होगा। 140 लिखने के बाद दो से काटना होगा, सत्तर दूनी होता है 140, इससे फिर दो से काटना होगा। इसके बाद पैंतीस आता है तो पैंतीस दूनी पैंतीस आपको पाँच से कटेगा तो पाँच से आपको काट लेना। इसके बाद सात पच्चीस पैंतीस सात से कटेगा, सात से फिर सात से कटने के बाद एक आ जाएगा, सात कम एक। तो इस तरीके से ये हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना होगा, एक सौ चालीस लिखना होगा। इसके बाद बराबर लगाना है। इसके बाद आपको क्या करना होगा, दो गुणे दो गुणे पाँच गुणे सात, इसके बाद बराबर लगाना है। बराबर लगाने के बाद आपको क्या करना होगा, दो स्क्वायर, स्क्वायर करने का मतलब क्या है कि दो दो बार है। इसके बाद पाँच गुणे सात, ये राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से लिख लेना है, राइट आंसर आपको राइट आंसर ये हो जाएगा, ये राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हो जाएगा। इसका अगला क्वेश्चन जो कि आपको अथवा है, अथवा में क्या करना होगा, आपको यहाँ पर बहुत अच्छे से लिखना होगा। जिस तरीके से मैं एक नंबर अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा छियानवे और चार सौ चार का एच सी एफ ज्ञात करना होगा, तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, बहुत अच्छे से लिखना है। तो इसका वीडियो के लास्ट में उत्तर दे दूंगा, बहुत अच्छे से समझ जाना। मैं आपको सात नंबर बताता हूँ, छः बहत्तर और एक सौ बीस के एच सी एफ और एल सी एम ज्ञात करना होगा। तो इसका बड़ा है थोड़ा, तो मैं वीडियो के लास्ट में उत्तर दे दूंगा। तो सिद्ध करो कि ऋण सात, इसको मतलब बताना होगा, तो इसका परिमेय बताना है डायरेक्ट। तो देखिए ये मैथ है तो सवाल लगाना पड़ेगा। यहाँ पर मैं लिखूंगा तो लंबी हो जाएगी वीडियो, तो आप जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लेके रख लो, लास्ट में मैं सोल्यूशन बताऊंगा उससे देख लेना। यहाँ पे देखोगे सिक्स मतलब आपको छः एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स माइनस तीन के शून्य ज्ञात करना होगा, जो कि आपको यहाँ पर आठ नंबर क्वेश्चन है, तो बहुत अच्छे से यहाँ पर देख लेना है। इसके बाद अथवा नंबर एक द्विघात बहुपद ज्ञात करो जिसके शून्यकों का योग ऋण दो ऋण टू व गुणनफल एक बटे तीन है। वीडियो के लास्ट में मिलेगा उत्तर। इसके बाद आपको यहाँ पर नौ नंबर देख सकते हैं। नौ नंबर पर क्या करना होगा, यहाँ पर देखो देख लो, यहाँ पर कुछ नहीं करना है, बहुत अच्छे से लिखना होगा। तो आपको इसका बताना होगा, इसका डायरेक्ट शून्यकों की संख्या पूछा है तो आपको ज्ञात करना होगा, तो इसका डायरेक्ट तीन हो जाएगा उत्तर। तो आपको यहाँ पर शून्यकों की संख्या बराबर तीन लिखना होगा। शून्यकों की संख्या यहाँ पर पूछा है, तीन राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, अथवा नंबर देख सकते हो, बहुपद three x square plus four x minus four के शून्यकों के गुणनफल ज्ञात करो। तो इसका अथवा थोड़ा बड़ा है तो आप लिख लेना जो मर्जी, जो कि वीडियो के लास्ट में उत्तर बताऊंगा। दस नंबर देख सकते हैं, पाँच संतरे और तीन सेबों का मूल्य पैंतीस है तथा दो संतरे और चार सेबों का मूल्य अट्ठाईस है। तो इस स्थिति में बीजगणितीय रूप में व्यक्त करना होगा। तो इसका उत्तर आपको कैसे करना होगा, तो बहुत अच्छे से लिखना होगा। मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि यहाँ पे पाँच पूछा है तो आपको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अच्छे से। तो यहाँ पे पाँच पूछा है तो पाँच यक्स प्लस थ्री वाई बराबर पैंतीस लिख लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर दो नंबर पूछा है, यहाँ पे दो नंबर क्या करना है, और लगाकर टू या यक्स प्लस फोर वाई बराबर अट्ठाईस, केवल राइट आंसर हो जाएगा। तो आप यहाँ से देख लेना अट्ठाईस, इस तरीके से आपको ये राइट आंसर हो जाएगा। इतना लिखना होगा, जो कि वीडियो के अंत में लिखा लिखा उत्तर मिल जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन हो जाएगा जो कि आपको अथवा वाला लिखना है, थोड़ा बड़ा है, निम्न रेखिक समीकरण युग्म को हल करना होगा, लास्ट में मिल जाएगा उत्तर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, द्विघात समीकरण x square minus four four x plus six equal to शून्य का विभवांतर ज्ञात करो, जो कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, थोड़ा बड़ा है तो लास्ट में आप देख लेना। इसका अथवा है जांच कीजिए कि कोष्टक बंद, यहाँ पे देख कोष्टक में है तो इस समीकरण द्विघात समीकरण बताना होगा। डायरेक्ट इन सभी का मैं उत्तर लास्ट में बता दूंगा। बारह नंबर देख लेना, तीन अंकों वाली कितनी संख्या है आपको इसे बताना होगा बहुत अच्छे से। तो विद्यार्थियों यहाँ पर तीन नंबर बारह नंबर क्वेश्चन देख लेना, तीन अंकों वाली कितनी संख्या सात से विभवांतर है ये आपको बताना होगा। इसके बाद आपको ए पी तीन आठ तेरह अठारह खाली स्थान का पद आपको यहाँ पे बताना होगा कि कौन सा पद अठारहवां है, अठहत्तरवां। तो थोड़ा यह न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, मतलब कि गणितीय रूप में व्यक्त करना होगा, तो इसमें भरना होगा। तो आपको यहाँ पे इसमें भरना क्या होगा, एक सौ अट्ठाईस, मैं मैं तो भर दिया, बट आपको गणित सवाल करके लास्ट में उत्तर एक सौ अट्ठाईस आएगा, ठीक है।
अब यदि डायरेक्ट भी लिखोगे तो लिख सकते हो। यहाँ पे देखोगे तेरह नंबर बताइए कि निम्न आकृति समरूप है या असमरूप। तो देखिए विद्यार्थियों, यहाँ पे आपको यदि तेरह नंबर देखोगे तो ये आपको बच्चा बच्चा भी जानता है कि ये आपको दो आकृति दिखा रहा है, ये तीन मतलब कि तीन दोनों समरूप है, एक डिजाइन है या नहीं है। तो यहाँ नाम से भी पता चल रहा है कि आप यहाँ पे बोल सकते हो नहीं ये आकृति समरूप नहीं है, क्योंकि पहली आकृति में चतुर्भुज जबकि दूसरी एक वर्ग है। अब आप देखोगे तो इसका चारू पंद्रह सेंटी पंद्रह सेंटी पंद्रह पंद्रह और इसमें तीन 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 है, तो ये सम समरूप कैसे हो सकती है? छोटा बड़ा है इसलिए समरूप नहीं है, ठीक है ना। इसके बाद अगला क्वेश्चन चल देते हैं। कोण ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसका कोण सी समकोण है, सिद्ध करो। देखिए इसको सिद्ध करना हुआ न्यूमेरिकल है तो इसका लास्ट में उत्तर दे देंगे, जो कि आपको पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र लगाना होगा, तो आप बहुत अच्छे से लगाना होगा क्योंकि वीडियो के लास्ट में उत्तर मिल जाएगा। इसके बाद आपको चौदह नंबर क्वेश्चन देखोगे, बिंदु आपको आ, आपको माइनस पाँच कोमा सात, इसके बाद माइनस एक कोमा तीन के बीच की दूरी ज्ञात करना होगा। तो आपको यहाँ पे चौदह नंबर है, मेमोरिकल है तो अच्छे से लास्ट में मिल जाएगा, तो लास्ट तक बन रहना। इसके बाद इसका अथवा भी है, जब बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करो और जो बिंदु माइनस एक सात कोमा सात और चार कोमा माइनस तीन को मिलाने वाली रेखाखंड को दो अनुपात तीन के अनुपात में विभवांतर करती हो। बहुत अच्छे से लिखना होगा, आपको लास्ट में उत्तर मिल जाएगा। न्यूमेरिकल है, बहुत प्रैक्टिस की ज़रूरत है, अच्छे से करना होगा। ये आप देख सकते हो साइन थीटा, ये आपको अच्छे से याद करना होगा। तो आपको यहाँ पर अच्छे से साइन थीटा कॉस थीटा यहाँ पे है, तो आप यहाँ पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, बिना इसको प्रैक्टिस का कुछ नहीं कर सकते, जो कि आपको सवाल लगाना पड़ेगा, इस वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा। ये आपको बताना होगा सोलह नंबर संभव घटना की परिभाषी करना होगा। देखो परिभाषा वगैरह है तो मैं बोल देता हूँ, तो आपको लिख लेना। तो इसकी परिभाषा लिखना, यह घटना जिसका घटित होना असंभव हो, असंभव घटना कहलाती है। किसी भी असंभव घटना की प्रयुक्ता शून्य होती है। अथवा नंबर है, एक थैले में केवल नींबू की महक वाली गोलियाँ हैं और मालिनी बिना थैले में झांकी है, उसमें से एक गोली निकालती है। इसकी क्या प्रयुक्ता है कि वह निकाली गई गोली संतरे की महक वाली है या नींबू की महक वाली है। तो देखो आपको यहाँ पर पहले नंबर हो जाएगी प्रायिकता शून्य होगी, क्योंकि थैले में संतरे की महक वाली एक गोली मतलब एक भी गोली नहीं है। दो नंबर प्रयुक्ता एक होगी क्योंकि थैले में सभी गोलियाँ नींबू की महक वाली है। इस तरीके से आपको लिखना होगा, ठीक है। तो बहुत अच्छे से आप लिख सकते हो। अगला क्वेश्चन है, देखोगे सत्तर नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे सत्तर नंबर देख लेना बहुत अच्छे से। यदि पी, अब मतलब ये आपको प्रयुक्ता ज्ञात करना है, सवाल है तो आप देख लो। मैं अगला क्वेश्चन चलता हूँ। इसके बाद आपको अथवा इसका देखोगे तो अथवा आपको है बीस बल्लों की एक समूह में चार बल्ले खराब हैं, इस समूह में एक बल्ले दृश्य निकाला जाता है, इसकी क्या प्रयुक्ता है कि बल बल्ब खराब होगा, तो आपको बताना होगा। तो चलो आपको इसका उत्तर देखना होगा, जो कि आपको मैथ रूप से लगाना होगा और यहाँ पे मैथ के फार्मूले के हिसाब से ही लगाना होगा, तभी समझ पाओगे। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। भूमि से साठ मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ा रही है। पतंग में लगी डोरी को अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बांध दिया गया है। भूमि के साथ डोरी का झुकाव साठ डिग्री है। यह मान कर कि डोरी में कोई ढीली ढील नहीं है। अब डोरी की लंबाई ज्ञात करना होगा। देखो ये न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से लिखना होगा। वीडियो के लास्ट में उत्तर मिल जाएगा। ये देख सकते हो जिस तरीके से बना गया है। अब इंग्लिश वाले भी अपना देखते जाना, बाकी अथवा देख सकते हो। धरती पर एक मीनार ऊर्ध्वाधर खड़ी है और धरती के एक बिंदु से जो मीनार एक पाद बिंदु से पंद्रह सेंटीमीटर दूर है। मीनार के शिखर का उन्नत कोण साठ डिग्री है, तो मीनार की कोण ऊंचाई ज्ञात करना होगा। तो अब आप यहाँ से मेमोरिकल की तरह करना होगा, सवाल लगा लगा कर लास्ट में मिल जाएगा उत्तर। ये आपको मिल जाएगा उन्नीस नंबर। सिद्ध कीजिए कि वृत्त के किसी बिंदु पर स्पर्श रेखा स्पर्श बिंदु से जाने वाली त्रिज्या पर लंबी होती। अब आपको उन्नीस नंबर क्वेश्चन लिखना है, तो बहुत अच्छे से लिखना है, सवाल लगा लगा कर लास्ट में उत्तर मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख लो अथवा नंबर। सिद्ध करो कि किसी भी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखा समांतर होती है, तो ये आपको बताना होगा। तो मान लीजिए पी क्यू, मतलब अब यहाँ पे मान लीजिए, मतलब मैं यदि बताऊँ कोष्टक बनाना है और ऐसे मतलब वृत्त बनाकर सवाल लगाना है तो ऐसे बताने से काम नहीं चलेगा, सवाल लगाना ही पड़ेगा। ये आपको लास्ट में उत्तर मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेना। दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः आठ सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर है, तो उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करो जिसकी क्षेत्रफल इन दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल के बराबर है। तो इसका भी आपको लास्ट में उत्तर मिल जाएगा, जो कि लास्ट तक बने रहोगे तो आपको अच्छे से समझ आएगा। ठीक है ना। रैखिक समीकरण युग्म को हल करना होगा, तो आपको यहाँ पे इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, तो बहुत अच्छे से हल कर सकते हो, क्योंकि सवाल तो लगाना पड़ेगा विद्यार्थियों, बिना सवाल का कुछ होने वाला नहीं है। मैथ है, मैथ में प्रैक्टिस की जरूरत होती है, प्रैक्टिस करना अच्छे से। अथवा नंबर देखिए, एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छः गेंदें अड़तीस सौ में खरीदी। बाद में उन, उन उसने तीन बल्ले तथा पाँच गेंदें सत्तर सौ पचास में खरीदी। प्रत्येक बल्ले एक प्रत्येक गेंद का मूल्य ज्ञात करना होगा। चलो बहुत अच्छे से लगा लेना।
और यहाँ पे लगा लेना। इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेना, बाईस नंबर। दो घनों जिसमें प्रत्येक का आयतन साठ सेंटीमीटर है और और यहाँ पे संलग्न फलकों को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है। इसमें प्रातः घनाभ के पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा। अथवा नंबर देखना, लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर एक अर्धगोला खोद कर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई, जैसा संलग्न आकृति में दर्शाया गया है। यदि बेलन की ऊंचाई दस सेंटीमीटर है और आधार की त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है तो इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना होगा। ये देख लो, इसका उत्तर लास्ट में मिलेगा। अब यहाँ पे इसे देखना, विद्यार्थी के एक समूह द्वारा सर्वेक्षण किया गया, ठीक है, ये आपको तेईस नंबर क्वेश्चन रहा आखिरी किया गया, जिसमें उन्होंने एक मोहल्ले के बीस घरों में लगे हुए पौधों पौधों से संबंधित निम्न आंकड़ों एकत्रित किए हैं। प्रत्येक घर घर माध्यम पौधों की संख्या ज्ञात करना होगा। पौधों की संख्या आप यहाँ पे ऊपर है, घरों की संख्या नीचे है। अब आपको बताना होगा अच्छे से मैथ लगाकर, मैथ की प्रैक्टिस के आपको लास्ट चौदह पंद्रह पार्ट से आया है तो आप अपने बुक मैथ से प्रैक्टिस कर लेना। ये देख लो, किसी फैक्ट्री के पचास श्रमिकों की दैनिक मजदूरी के निम्नलिखित बंटन पर विचार करना होगा और इसे तैयार करना होगा। तो अब यहाँ से आप अपने से लिख लेना। चलिए आपको सोल्यूशन दिखा देते हैं। इसके बाद चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। चलिए सोल्यूशन देखते हैं। फाइनली विद्यार्थियों आपको देखना होगा सोल्यूशन, जो कि मैंने बोला था लास्ट में बताने के लिए। पेपर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हूँ। यदि इस वीडियो को देख लेते हो, अच्छे से तैयार कर लेते हो तो टॉप करोगे टॉप, ठीक है। पहला देखोगे पहला का क्वेश्चन, तो विद्यार्थियों यहाँ पे पहला का राइट आंसर डी नंबर, दूसरा का डी नंबर, तीसरा का सी नंबर, चौथा का डी नंबर, पाँचवा का सी नंबर, छठवां का डी नंबर। इस तरीके से कंप्लीटेड है। रिक्त स्थान मैंने आपको भर दिया था। पहले में एक बहुपद, दूसरे में दो, तीसरे में समरूप, तीसरे में छेदक और यहाँ पे सॉरी पाँचवें में पाई आर स्क्वायर और छठवें में मध्य। आपको यहाँ पर सत्य सत्य लिखना होगा। सत्य सत्य स्क्रीन शॉट लेना अच्छा रहेगा। असत्य है पहला, दूसरा सत्य, तीसरा असत्य, चौथा सत्य, पाँचवा सत्य, छठवां सत्य। इसके बाद आपको सही जोड़ी बनाना होगा। ये आपको स्तंभ बना लेना है और आपको सीधा सीधा मिला देना है। ऐसे छोटी मोटी है, मैंने पहले बता रखा था। और ये एक से पाँच तक को ऐसे ही बन जाएगा। प्रत्येक का आपको यहाँ पर लिखना होगा एक शब्द एक वाक्य में उत्तर, तो आप अच्छे से लिख लेना। तो ये आपको अच्छे से लिख लेना। प्रश्न क्रमांक छः देखिए। अब यहाँ से आपको स्क्रीन शॉट लेना है। ये आपको छः लीजिए स्क्रीन शॉट, ये छः का अथवा रहा, ये आपको सात नंबर रहा, स्क्रीन शॉट ले लीजिएगा। ये सात का अथवा है, ये आपको आठ है, ये आपको आठ नंबर है, अथवा ये आपको नौ का मैंने बोल दिया था वहाँ पर कि तीन होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं तीन होगा। थोड़ा न्यूमेरिकल है, प्रैक्टिस की ज़रूरत है। नौ नंबर हो गया, इसके बाद दस नंबर, दस के बाद अथवा दस का दो स्क्रीन शॉट में आ जाएगा। ये आपको ग्यारह नंबर है, ग्यारह का अथवा ये आपको बारह नंबर, दो स्क्रीन शॉट लेना। ये आपको ते सॉरी बारह का अथवा है। इसके बाद आपको तेरह नंबर, तेरह के बाद आपको चौदह नंबर, चौदह का सोल्यूशन, ये पंद्रह नंबर, ये आपको सोलह नंबर है और सत्रह नंबर भी देख लेना, सत्रह का अथवा है। ये आपको अठारह नंबर, ये आपको अठारह का अथवा। इसके बाद आपको उन्नीस नंबर और ले लेना स्क्रीनशॉट, उन्नीस का अथवा ये रहा। देखो विद्यार्थियों यहाँ पर बताया गया है, आप यहाँ तक लिखोगे, एक नंबर यहाँ पर लिखोगे, एक नंबर मतलब जैसे जैसे छोड़ के आ जाओगे तो नंबर कटना लगेगा। लास्ट वाला अतः लगा कर लिखोगे तो एक नंबर, मतलब इस तरीके से मिलता है। ये आप देखोगे तो ज्ञात करना होगा, इसे देख लेना। ये आपको ये आपको देख लेना है, ये आपको इक्कीस नंबर। इसके बाद ये आगे का क्वेश्चन इक्कीस नंबर। फाइनली आप यहाँ पर देख सकते हो इक्कीस के बाद ये दो स्क्रीन शॉट में आ जाएगा। ये आपको हो जाएगा बाईस नंबर। ये बाईस के बाद आपको आगे हो जाएगा बाईस का अथवा दो दो स्क्रीन शॉट में ले लेना। ये आपको हो जाएगा, इससे देख लो तेईस नंबर, ये आपको तेईस का अथवा। तो विद्यार्थियों आई होप कि मैंने बता दिया। A to Z channel subscribe कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना विद्यार्थियों, और चैनल सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद। और सभी विषय का video link कमेंट में एंड डिस्क्रिप्शन में, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, और ज्वाइन नाउ टेलीग्राम।